आप सभी को तो पता चली गया है कि 22 अगस्त को UPAC के खिलाब कुल तीन केसे की सुनवाई की गई थी जिसमें से दो केसे में अभ्यारतियों की हार हो चुकी है तता तीसरे केस संतोस देवी भर्सेस UPAC के मामले में अगली सुनवाई का डेट 13 सेप्टेमबर को दे दिया गया है इस परकार कुल मिला के दो केसे स्वर्तमान में एक्टिव है पहला संतोस देवी भर्सेस UPAC का मामला जिसकी नेक्स्ट हेरिंग 13 सेप्टेमबर को है तता दूसरा हिमानसुक मार भर्सेस UPAC का मामला जिसकी लास्ट हेरिंग 2 अगस्त को हुई थी तता दिल्ली हाई कोट ने इस मामले में ओर्डर को रिजर्ब कर लिया और आज 25 दिन बीच चुके हैं लेकिन वह ओर्डर अभी तक नहीं आया है अगर हिमानसु कुमार भरसेस यूपेसी मामले में हार भी हो जाती तो उतना हानी नहीं होती जितना की इस ओर्डर को जारी करने में डिले किया जा रहा है क्योंकि अगर हार हो जाती तो आसानी से सुप्रीम कोर्ट में पहुचा जा सकता था और वहाँ पर केस की हीरिंग आसानी से हो जाती मैं इस बात को दोहरा दू कि हिमानसु कुमार भरसेस यूपेसी मामले में जी एस पेपर वन तथा जी एस पेपर टू अर्थात सी सेट दोनों मुद्दों को एक साथ उठाया जा रहा है जब कि सिधार्थ मिस्रा भर्सेश यूपेसी मामले में जेनरली सी सेट के मामले को उठाया गया है और जब 22 अगस्त को सिधार्थ मिस्रा भर्सेश यूपेसी मामले को दिलिक हाई कोट दुआरा खारिश कर दिया गया ताकि UPSC के इवल 15 Petitioners के आर्गुमेंट को बार बार दोहराना सके और जल्द ही सुप्रीम कोट में Petition डायर्क कर दिया जाएगा इसके साथ ही कई अन्य राइजियों में भी UPSC के खिलाब केसिस करने की पहल सुरूख कर दी गई है और आने वाले दिनों में हो सकता है कि कुछ और भी केसिस हमें देखने को मिले साथ ही 2022 में UPSC दुवारा दिये गए गलत आंसर क्यूंके खिलाब भी एक फ्रेस केस डायर करने की पहल सुरूख कर दी गई है और वाकेस इसी मन्त या अगले मन्त तक दायर कर दी जाएगी इसके साथ ही अभ्यार्थियों ने सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस ऑप इंडिया को परतेच्छता लेटर लिखने तथा इमेल लिखने का भी कायरे शुरूख कर दिया है क्योंकि भारत के वर्तमान CJI लगबख सभी इमेल्स को तथा लेटर्स को खुद ही चेक करते हैं इसलिए अभ्यार्थियों ने या ने सामोहिक रूप से ले लिया है लेकिन CJI को इमेल करने में एक समस्या भी आ रही है वह समस्या है कि एक ही अभ्यार्थी एक ही इमेल से एक से अधिक इमेल्स CJI को भेज रहा है और एसे में अस्पेमिंग का भी केस बनता है इसलिए सयम रखते हुए एक बेक्ती केवल एक ही इमेल करे वही बहतर होगा कोट में केस की हुए लगभग अढ़ाय मेहने बीच चुके हैं लेकिन केस में रत्ती भर भी प्रोगेस नजर नहीं आ रहा है ना ही ये अस्पारिंस के फेवर में ही दिख रहा है हम लोगोंने कई आर्गुमेंट्स देखें और कई आर्गुमेंट्स तो बहुत ही चिचले किस्म के थे और लगता है कई बार ऐसा कि जजमेंट्स जो है प्रो यूपेसी कंसेप्ट से संचालित है इसके साथ ही यूपेसी में अभियार्थियों ने लगबख 16,000 रिपरजिन्टेशन्स भी भेजित थे और उन पर यूपेसी ने क्या कारवाही की अथ्वा नहीं की इस पर भी एक फ्रेस केस किया जा रहा है वह केस भी हमें जल्द ही देखने को मिलेगा क्योंकि अधिकांस अभियार्थिया मान रहे हैं कि यूपेसी को जितने भी रिपरजिन्टेशन्स मिले थे लगबख उन्होंने उसे कच्रे के धेर में डाल दिया है और इसी संदर्व से वे लोग इसे कोट तक गिसीट कर ले जाएंगे इसके साथ ही दच्छिन भारत के हाई कोट में भी फ्रेश केस करने की पहल सुरू कर दे गई है सब्ता यद दस दिनों के अंदर वे केसे समय देखने को मिल सकती है इस परकार वर्तमान में जिस तरह से पहल की जा रही है आने वाले समय में आधे दरजन से अधी केसेस देखने को मिल सकती है लेकिन बात फिर जाके वहीं पर रुक जाती है कि क्या इतने सारी केसेस होने के बाद भी अभियार्थियों को राहत मिलेगी या फिर यूही या सिलसिला चलता ही जाएगा क्योंकि यह सिलसला अगर यूं ही जारी रहा तो cases करने की कोई सीमा तो है नहीं कोई भी बेक्तिक case कर सकता है महत्पुर्म होता है उसका output और ओ भी positive outcome ये तो वक्त ही बताएगा कि आनने वाले समय में इन cases का directions तथा outcome क्या होगा लेकिन वर्तमान में दो cases से सरवाधिक उमीदे लगाई जा रही है पहला सिधार्त मिस्रा भर्सेस UPSC का मामला जो आने वाले 7 से 10 दिनों के अंदर सुप्रीम कोट में अपील के माधियम से ले जाये जाने वाला है जिसका मोल बिंदो C-set का मुद्दा है तथा दूसरा हिमानसु कुमार भर्सेस UPSC का मामला जिसमें GS पलस C-set दोनों मुद्दे सामिल है तथा अभी वर्तमान में दिल्ली हाई कोट में ही ही है तथा इसका ओर्डर दिल्ली हाई कोट ने रिजर्ब कर रखा है और हिमानसु कुमार गुरूप दिल्ली हाई कोट से काफी उमीदे लगाए हुए है उनका मानना है कि संभवता अभियारतियों के पच्छ में ही दिल्ली हाई कोट का निर्णे आएगा पर जैसा कि मैंने कहा यहां मात्र एक संभावना है और अगर दिल्ली हाई कोट अभियार्थियों के विपच्छ में विरोध में फैसला दे देती है तो फिर हिमानसु कुमार भरसे सुपेसी के मामले को सुप्रीम कोट में अपिल के माधियम से ले जाया जाएगा पर इतना लंबा समय होता किसके पास है अभियार्थियों का सब्र का बांध भी तूट चुका है और इसलिए अब थोड़ा उदासी च्छाना तथा मन खटा होना स्वभावी की है और इसलिए अब कई अभियार्थी मुभौन कर चुके हैं तथा जो जिद्दी परकार के अभ अलत किया है वे अभी भी अटूट रूप से खड़े हैं तथा अपने अधिकारों के लिए लड़ रहे हैं तो जैसा कि हमें हर लडाय में देखने को ही मिलता है कि भाती-भाती के लोग उस गुरूप से जुड़ते हैं उस आंदोलन से जुड़ते हैं इसी परकार इस देखा गया है कि जजेज जो है प्रशनल इर्फॉर्मेशन्स पेटिशनल के पूछ लेते हैं तथा उसके आधार पर केसेस के मेरिट्स को डिसाइड भी करते हैं जैसा कि पिछली सुनवाई में हुआ था जब दिल्ली हाई कोट के जज ने पेटिशनल के एजुकेशनल बेग वे सारे आंकडों को ध्यान में रखते हुए तथा उन आंकडों को गेदर करते हुए आगे बढ़ा जा रहा है अब बात आंदोलन की 22 अगस्त के निर्नी के बाद लगबख सभी का एक मत था कि एक मैसी प्रोटेश्ट आयोईजीत किया जाए लेकिन दिल्ली पुलिस द्वारा परमिसन ना दिया जाने के कारण तथा दिल्ली में जी टुएंटी का सम्मिट होने के कारण इस आंदोलन को परमिसन नहीं दिया गया और अगर इतने कम संख्याबल से या आंदोलन शुरू किया जाता तो बहुत ही कम समय में दिल्ली पुलिस द्वारा इसे कुचल दिया जाता आप अभी इस तथ्य से पूरी तरीके से अभगत हो चुके होंगे कि दिल्ली अभी पूरी तरीके से हाई अलर्ट में है क्य आने वाले हैं। इसलिए सिक्योर्टी से किसी भी परकार का समझोता नहीं किया जा सकता है। साथ ही दिल्ली पुलीस को कुछ अस्पेशल्स पावर भी दे दिये गए हैं। वह तथा अन्य राइजियों के कई सारे डी सीपी को दिल्ली में मंगवाया गया है। ताकि सुरच् का इंतजमात इस कदर किया जा रहा है कि आने वाले समय में दिल्ली में मुव्मेंट करना भी आसान नहीं होगा। लोग एक अस्थान से दूसरे अस्थान भी नहीं जा पाएंगे। और ये लगबग 10 सेप्टेमबर तक जारी रहेगा। तो कुल मिलाके G20 सिखर सम्मेलर न आते जाएंगे। वैसे वैसे आपको इसी चैनल के माध्यम से अपडेट मिल जाएगा। धन्यवाद।